IIT-BHU Gangrape, तीनों आरोपियों को पकड़ने एमपी की गई पुलिस। Rewa में चुनाव प्रचार कर रहे थे, अब मोबाइल की फोरेंसिक जांच होगी। नमस्कार, मैं श्वेता आपका द khabardar news में स्वागत करती हूं। तो चलिए रुक करते हैं आज की प्रमुख खबर पर। IIT-BHU Gangrape मामले में रोजाना नए खुलासे सामने आ रहे हैं। पुलिस सूत्रों के अनुसार Varanasi पुलिस तीनों आरोपियों को ट्रेस करते हुए मध्य प्रदेश तक गई थी। यह तीनों आरोपी कुणाल, समक्ष और अभिषेक Rewa में चुनाव में social media campaigning कर रहे थे। यहां पुलिस ने सीसीटीवी फुटेज में तीनों आरोपियों के चेहरे का मिलान किया। सूत्रों के मुताबिक तीनों आरोपी कंफर्म होने के बाद टीम वापस Varanasi आ गई। फिर यहां इलेक्ट्रिकल सबूत इकट्ठा किए, क्योंकि मामला हाई प्रोफाइल था, इसीलिए पुलिस कोई भी चूक नहीं करना चाहती थी। Varanasi लौटकर पुलिस ने सबूत जुटाने शुरू कर दिए। वारदात यानी कि 1 नवंबर की रात तीनों आरोपियों के मोबाइल की लोकेशन कहां-कहां रही, किस जगह कितनी देर रुके, इसके साथ ही रास्तों में सीसीटीवी फुटेज चेक किए गए। सब कुछ कंफर्म होने के बाद पुलिस ने 30 दिसंबर की रात तीनों को Varanasi से गिरफ्तार कर लिया। हालांकि गिरफ्तारी के 4 दिन बीत जाने के बाद भी इस पूरे मामले पर Varanasi पुलिस ने कोई ऑफिशियल बयान जारी नहीं किया है। न ही Varanasi पुलिस टीम ने Rewa के जाने को लेकर कोई अधिकृत पुष्टि की है। पुलिस सूत्रों के मुताबिक वारदात के 3 दिन बाद यानी कि 5 नवंबर को तीनों आरोपी कुणाल, समक्ष और अभिषेक मध्य प्रदेश के Rewa चले गए थे। वहां चुनाव में social media campaigning की। करीब 15 दिनों तक तीनों आरोपी लगातार वहीं रह रहे थे। इधर बीएचयू में वारदात के अगले दिन यानी कि 2 नवंबर से जबरदस्त प्रदर्शन शुरू हो गया था। मामला पीएमओ तक पहुंच गया था। वहां से पूरे मामले में रिपोर्ट मांगी गई। इससे दबाव में Varanasi पुलिस ने जांच तेज कर दी। कई टीमों ने 300 से ज्यादा सीसीटीवी चेक किए। इसमें से एक फुटेज में तीनों युवक बुलेट पे नजर आए हैं। पुलिस को इन पर ही शंका हुई। बाद में पीड़ित ने भी फुटेज देखकर तीनों आरोपियों की पहचान कर ली। इसके बाद पुलिस ने तीनों आरोपियों के बारे में जानकारी जुटाना शुरू किया है। शुरुआती जांच में पता चला है कि तीनों Rewa के एक प्रत्याशी चुनाव प्रचार में गए हुए थे, इसीलिए टीम Rewa तक उनको ट्रेस करते हुए पहुंची है। इधर 15 दिन बाद जब मामला ठंडा हो गया तो तीनों आरोपी Varanasi आ गए। यहां पर वे फिक्र हो गए। उन्हें लगा कि पुलिस उन तक नहीं पहुंच पाएगी। इसी बीच 3 दिसंबर को मध्य प्रदेश विधान चुनाव का रिजल्ट आया। 4 दिसंबर के बाद तीनों आरोपी 2 बार और Varanasi के मध्य प्रदेश गए। वारदात के दौरान तीनों आरोपियों ने छात्रा का न्यूड वीडियो बनाया। यह वीडियो किस आरोपी के मोबाइल से शूट हुआ है, यह अभी पुलिस ने नहीं बताया है। हालांकि सूत्रों के मुताबिक जिस मोबाइल से ये वीडियो शूट हुआ था उसकी फॉरेंसिक जांच के लिए भेज दिया गया है। यही नहीं, वारदात के बाद तीनों आरोपियों ने किस किस से बात की, किस किस के संपर्क में रहे, यह पता करने के लिए Varanasi पुलिस तीनों की जांच कराई जा रही है। छात्रा के जिस न्यूड वीडियो को इन्होंने शूट किया था उसे डिलीट कर दिया गया है या फिर उसका क्या किया, पुलिस इस बारे में भी जांच कर रही है। बताया जा रहा है कि पुलिस आरोपियों के मोबाइल लोकेशन और सीसीटीवी फुटेज के बतौर साक्ष्य चार्जशीट जमा करने के बाद सबमिट करने की तैयारी में है।
खबरों में अब तक के लिए बस इतना ही। फिर होगी आपसे मुलाकात ऐसी किसी बड़ी खबर के साथ। तब तक के लिए नमस्कार और देखते रहिए the Khabardar news.
अगर आपको वीडियो पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें।
अपने सपनों का घर बना रहे हैं। एपी कंस्ट्रक्शन सॉल्यूशंस आपके लिए तैयार है। मजबूत सिविल इंजीनियरिंग से लेकर आकर्षक वास्तुकला और विशेषज्ञ वास्तु परामर्श तक हम आपके सपने को साकार करते हैं। वास्तुकला, वास्तु और हुनर इतने बढ़िया। दिए गए नंबर पर कॉल करें और अपने घर के डिज़ाइन को चमकाएं।
Please visit the Mountain Cafe and Bakery for fast food nearby Sohagi Bypass.